नमस्कार बच्चों। बच्चों, उम्मीद है आप अपने स्थान पर स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। बच्चों, आज हम nagarik shastra का सातवीं kaksha का अध्याय आठ करने जा रहे हैं और इस अध्याय का नाम है बाजार में एक कमीज। बच्चों, आपके दिमाग में प्रश्न आ रहा होगा कि बाजार में एक कमीज, और भी तो कई चीज़ें होती हैं बाजार में, फिर हम बाजार में कमीज की बात क्यों करने जा रहे हैं? वास्तव में क्या बात है कि हम एक कमीज या एक वस्तु के माध्यम से ये जानने का प्रयास करेंगे कि जो कमीज है या जो वस्तु है वो किस प्रकार पैदा होती है और किस प्रकार अंतिम उपभोक्ता तक पहुंचती है। अर्थात कहाँ पर वो कोई चीज़ पैदा हुई और किस प्रकार पैदा हुई और किस प्रकार विभिन्न बाजारों से होती हुई वो किस प्रकार जो अंतिम उपभोक्ता है, जो किसी वस्तु का अंतिम रूप से प्रयोग करता है, सेवन करता है, उस तक वो वस्तु कैसे पहुंचती है। हमने आज का जो अध्याय है बाजार में एक कमीज, उसके माध्यम से इसको हम समझेंगे। और ये जो आप देख सकते हैं, ये जो कमीज है जो मैंने डाली हुई है, आपने भी कमीज़ डाली हुई है, ये जो कमीज़ किस प्रकार हमारे तक पहुंची, अर्थात इस कमीज को बनने में किन प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ा, हमने आज उसकी बात करनी है। तो बच्चों, आज का ये जो अध्याय है बाजार में एक कमीज, हम इसके माध्यम से ये जानने का प्रयास करेंगे कि कोई वस्तु किस प्रकार अंतिम उपभोक्ता तक पहुंचती है और साथ ही ये भी जानने का प्रयास करेंगे कि जो वस्तु बनाई गई है या हम अगर कमीज़ की बात कर रहे हैं, उसको बनाने में किन किन लोगों का योगदान रहा और जिन जिन लोगों का योगदान रहा, क्या उन सबको बराबर फायदा हुआ, क्या सबको बराबर लाभ हुआ, या कहीं ऐसी स्थिति बनी कि कुछ लोगों को तो बहुत ज़्यादा लाभ हुआ और कुछ लोगों को जो लाभ था वो ना के बराबर हुआ। सिर्फ अपनी रोटी कमाने के लिए ही उनको सिर्फ फायदा हुआ। वो हम विभिन्न श्रृंखलाओं से गुजरते हुए इसको जानने का प्रयास करते हैं। बच्चों, हम अपनी कहानी स्वप्ना से शुरू करते हैं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा ये स्वप्ना कौन है। स्वप्ना क्या है? एक किसान है जो आंध्र प्रदेश के एक गांव कुरनूल में कपास पैदा करती है। आपको पता ही है, कपास जो जिससे बाद में सूत बनता है और उससे बाद में धागा बनता है, फिर कपड़ा बनता है, फिर उससे कपड़े बनते हैं और इस प्रकार ये हमारी कमीज बन जाती है। तो हमने स्वप्ना से अपनी कहानी शुरू की है। अब स्वप्ना क्या है? जब वो कपास पैदा करती है, उसके पास इतनी ज़्यादा ज़मीन नहीं है, थोड़ा सा उसका खेत है, उसी हिस्से में वो कपास पैदा करती है। अब जब वो कपास पैदा करती है, जैसे ही वो फसल पकती है, वो क्या करती है, फसल के डोडे निकल आते हैं, डोडे बाद में चटक जाते हैं, फिर वो उनसे जो कपास है, रुई है, वो निकाल लेती है। और फिर वो क्या होता है, वो रुई को अपने पति के साथ कुरनूल का जो एक व्यापारी है उसको बेचने जाती है। वो जो बाजार है कुरनूल का, वहाँ पे अपनी फसल को बेचने नहीं जाती। क्यों? क्योंकि उस व्यापारी से जिसको वो फसल बेचने गई है, अपनी रुई बेचने गई है, उसने फसल उगाते समय उससे कर्ज लिया था पच्चीस सौ रुपये, दो हज़ार पाँच सौ रुपये का कर्ज लिया था, क्योंकि बीज भी चाहिए, क्योंकि कीटनाशक भी चाहिए और उर्वरक भी चाहिए, और इसके लिए उसने उस व्यापारी से कर्ज लिया था। लेकिन व्यापारी ने एक शर्त रखी थी कि जब तुम्हारी फसल पककर तैयार हो जाएगी तो आपने या तुमने क्या करना है, अपनी फसल मुझे ही बेचनी है। और इसलिए मजबूरी में वो जो स्वप्ना है अपनी रुई को लेकर के अपने पति के साथ उस व्यापारी के पास जाती है। अब क्या है, वो जो व्यापारी है अपनी शर्तों के हिसाब से उस रुई को लेगा। बाजार में हालांकि उस रुई रुई की जो कीमत है वो ज़्यादा है, लेकिन क्योंकि अपनी शर्तों पे वो काम करवा रहा था, अपनी शर्तों पे उसने पहले ही कह दिया था स्वप्ना को कि आपने मेरे को रुई देनी है, तो उसने तो रुई उसी को ही देनी थी, और इसलिए वो केवल उसको पंद्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से क्या करता है, रुई उससे खरीद लेता है।
अब उसकी जो रुई है वो चार क्विंटल होती है और इस प्रकार उसको छः हज़ार रुपये मिलते हैं, क्योंकि पंद्रह सौ रुपये के हिसाब से चार क्विंटल हुई तो छः हज़ार रुपये बने। अब पच्चीस सौ रुपये उसने पहले दिए हुए थे, अब उस पर कुछ ब्याज भी लग गया। अब कुल मिलाकर के तीन हज़ार रुपये व्यापारी अपने पास रख लेता है और छः हज़ार में से तीन हज़ार रुपये उस स्वप्ना को दे देता है। क्यों? क्योंकि पच्चीस रुपये उसने पहले दिए और पाँच सौ रुपये का उसका ब्याज लगा तो तीन हज़ार ये हो गए और तीन हज़ार उसको वापस दे देता है, क्योंकि जो कुल फसल थी वो छः हज़ार रुपये की हुई थी। अब स्वप्ना को भी पता है कि उसको जो उसका मूल्य है उसकी रुई का वो कम मिल रहा है। हालांकि दोनों के बीच में एक बातचीत भी होती है। आइए स्वप्ना और व्यापारी के बीच में क्या बातचीत होती है, आइए हम उसको थोड़ा सा पढ़ें। जब स्वप्ना को केवल तीन हज़ार रुपये मिलते हैं तो वो क्या कहती है व्यापारी से, केवल तीन हज़ार रुपये? तो व्यापारी क्या कहता है, रुई बहुत सस्ती बिक रही है, बाजार में बहुत रुई आ गई है। स्वप्ना क्या कहती है, इस रुई को उगाने में मैंने चार महीने तक जी तोड़ मेहनत की है। आप देखिए इस बार रुई कितनी बढ़िया और साफ है, इस बार मुझे बेहतर कीमत मिलने की उम्मीद थी। तो व्यापारी क्या कहता है, अम्मा मैं आपको अच्छी कीमत दे रहा हूँ, दूसरे व्यापारी इतनी भी नहीं देंगे। आपको मेरा विश्वास ना हो तो कुरनूल के बाजार में जाकर पता लगा आओ। स्वप्ना कहती है, नाराज ना हो, मैं भला आप पर कैसे संदेह कर सकती हूँ। मैंने तो केवल उम्मीद की थी कि इस बार रुई की फसल में इतनी आमदनी हो जाएगी कि कुछ महीनों का गुजारा चल सके। अब जब स्वप्ना व्यापारी से वार्तालाप कर रही है, बातचीत कर रही है, लेकिन उसको ये भी पता है कि ये जो व्यापारी है एक बहुत शक्तिशाली व्यक्ति है गांव का, इसलिए वो उससे बहस नहीं करती। स्वप्ना को ये भी पता है कि उसकी जो रुई है उसकी कीमत प्रति क्विंटल लगभग बाजार में अठारह सौ रुपये है, लेकिन क्योंकि व्यापारी से उसको कई काम पड़ेंगे आने वाले समय में, इसलिए वो व्यापारी से किसी प्रकार की बहस नहीं करती।
कई का
क्यों? क्योंकि वो जो व्यापारी है गांव का शक्तिशाली आदमी है और समय-समय पर उनको क्या होता है, स्वप्ना को और गांव के अन्य लोगों को उस व्यापारी से पैसे की ज़रूरत पड़ती है। फसल के समय तो पड़ती है, कई बार क्या होता है बच्चों बच्चों की फीस के लिए, बच्चों की बीमारी के लिए, और कई बार जब कोई काम नहीं होता खेतों में और उनके पास पैसा नहीं होता जीवन भरण करने के लिए, गुजारा करने के लिए, तब वो व्यापारी से ही ऋण लेते हैं और अपना जो जीवन है उसको आगे चलाते हैं। तो बच्चों इस प्रकार स्वप्ना तीन हज़ार रुपये लेकर के चली जाती है। अब आपके दिमाग में बच्चों एक प्रश्न आ रहा होगा कि ये जो व्यापारी है अब इस रुई का क्या करेगा? अब वो क्या करेगा, इस रुई को जो उसने स्वप्ना से खरीदी है या अन्य लोगों से रुई जो खरीदी है उसने, अब वो क्या करेगा, वो उसको बाजार में जाकर के बेचेगा। अब वो कौन से बाजार में जाएगा? बच्चों, हम एक ऐसे बाजार की बात करने जा रहे हैं जो संसार के विशालतम बाजारों में से एक प्रमुख कपड़ा बाजार है। अब वो अपनी जो रुई है, कपास है, उसको वो यहाँ ला करके बेचेगा, क्योंकि ये जो बाजार है ये तमिलनाडु का एक प्रसिद्ध बाजार है और संसार में इसकी गिनती कपड़ा, अच्छे कपड़ा बाजारों में की जाती है। और ये जो बाजार है इसका नाम है इरोड का बाजार, अर्थात इरोड एक जगह है और वहाँ पर ये जो कपास है, रुई है, बेची जाती है और जिसको व्यापारी आकर के खरीदते हैं ताकि वो आगे वस्त्र बनाने वाली जो फैक्ट्रियां हैं, उद्योग हैं, उनमें उसको भेज सकें। तमिलनाडु में सप्ताह में दो बार लगने वाला इरोड का कपड़ा बाजार संसार के विशाल बाजारों में से एक है। इस बाजार में कई प्रकार का कपड़ा बेचा जाता है। आसपास के गांवों में बुनकरों द्वारा बनाया गया कपड़ा भी इस बाजार में बिकने के लिए आता है। बाजार के पास कपड़ा व्यापारियों के कार्यालय हैं जो इस कपड़े को खरीदते हैं। दक्षिणी भारत के शहरों के अन्य व्यापारी भी इस बाजार में कपड़ा खरीदने आते हैं। बाजार के दिनों में आपको वे बुनकर भी मिलेंगे जो व्यापारियों के ऑर्डर के अनुसार कपड़ा बनाकर यहाँ लाते हैं। ये व्यापारी देश व विदेश के वस्त्र निर्माताओं और निर्यातकों को उनके ऑर्डर के अनुसार कपड़ा उपलब्ध कराते हैं। बच्चों, ये दो शब्द आए हैं, निर्माताओं और निर्यातकों। बच्चों, निर्माताओं का अर्थ है कि जो वस्त्र को बनाता है और निर्यातक का अर्थ है कि वह व्यक्ति जो वस्तु को इस देश से दूसरे देश में भेजता है। और यहाँ पर हम कपड़े की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर ये कपड़ा निर्यातक की हम बात कर रहे हैं जो यहाँ से कपड़ा भारत से खरीद करके दूसरे देशों में भेजेगा। ये सूत खरीदते हैं और बुनकरों को निर्देश देते हैं कि किस प्रकार का कपड़ा तैयार किया जाना है। यहाँ पर तीन चित्र दिखाए गए हैं। पहले चित्र में क्या है, बाजार में यह एक व्यापारी की दुकान है। कई सालों में इन व्यापारियों ने देश भर के वस्त्र निर्माताओं से संपर्क स्थापित कर लिए हैं, जिनसे उन्हें ऑर्डर मिलते रहते हैं। वे अन्य लोगों से सूत खरीद कर लाते हैं। अब दूसरे चित्र में क्या है, कपड़ा बुनने वाले बुनकर आसपास के गाँव में रहते हैं। वे इन व्यापारियों से सूत ले आते हैं। बुनाई करने के करगे रखने के लिए इन्होंने अपने घरों के पास ही व्यवस्था कर रखी है। इस तस्वीर में आप ऐसे एक घर में रखे हुए पावर लूम या बिजली चालित करगे को देख सकते हैं। बुनकर अपने परिवार के साथ इन करघों पर कई घंटों तक काम करते हैं। बुनाई की अधिकतर ऐसी इकाइयों में दो से लेकर आठ करघे तक होते हैं, जिन पर सूत से कपड़ा बुनकर तैयार किया जाता है। तरह तरह की साड़ियाँ, तौलिए, शर्टिंग, औरतों की पोशाकों के कपड़े और चादरें इन करघों पर बनाई जाती हैं। चित्र तीन में आप देख सकते हैं, बुनकर तैयार किए हुए कपड़े को शहर में व्यापारियों के पास ले आते हैं। इस तस्वीर में बुनकर शहर में व्यापारी के पास जाने की तैयारी में बैठे हैं। व्यापारी यह हिसाब रखता है कि उन्हें कितना सूत दिया गया था और बुने हुए कपड़े का भुगतान उन्हें कर देता है। बच्चों, हम बात कर रहे हैं व्यापारी और बुनकरों की। अब व्यापारी और बुनकरों के बीच में एक समझौता होता है और ये एक प्रकार की व्यवस्था है जिसको हम दादन व्यवस्था के नाम से जानते हैं। आपके दिमाग में प्रश्न आ रहा होगा, दादन व्यवस्था ये कौन सी व्यवस्था होती है? ये एक ऐसी व्यवस्था है कि जिसमें बुनकरों को कई बार फायदा होता है, हालांकि नुकसान भी होता है लेकिन फायदा भी होता है। आइए पहले जानें ये व्यवस्था है क्या। इस व्यवस्था में क्या होता है कि जो व्यापारी है वो क्या करता है, सूत ला करके इन बुनकरों को दे देता है और बुनकर क्या करते हैं, इनके पास जो करघे हैं घर में उस पे बैठ करके अपने परिवार के सदस्यों के साथ उस पावर लूम जो अभी हमने बात की है, चाहे वो बिजली चालित करघा है या पावर लूम है, उस पर बैठ करके कपड़ा तैयार करते हैं। अब इस व्यवस्था का फायदा क्या है कि बुनकरों को कोई पैसा पहले खर्च नहीं करना पड़ता। व्यापारी सूत ला करके उन्हें दे देता है और बुनकरों को ये भी फायदा है कि उनको पता है कि यह कपड़ा तो उसी व्यापारी को उन्होंने देना है, इसलिए उस कपड़े को बेचने की चिंता भी उनको नहीं होती। लेकिन इस व्यवस्था में जो फायदा है वो व्यापारी को होता है, बुनकरों को इतना फायदा नहीं होता। क्या होता है कि व्यापारी ही बताता है कि उन्हें कितना कपड़ा तैयार करना है और वो जो उसका मूल्य उनको देगा, कपड़े को तैयार करने की जो कीमत देगा, वो व्यापारी तय करता है। और इसलिए ये बुनकर सिर्फ व्यापारी के आदेश का ही पालन करते हैं और उसी के मुताबिक चलते हैं और जो फ़ायदा, ज़्यादातर फ़ायदा होता है वो व्यापारी को होता है। बुनकरों को केवल अपनी जो रोजी रोटी है कई बार उसको पाना भी उनके लिए मुश्किल हो जाता है, क्योंकि उन्हें जो मजदूरी मिलती है सूत से कपड़ा तैयार करने की, कई बार वो काफ़ी कम होती है। लेकिन कई बार क्या होता है, कई बुनकर आपस में इकट्ठे हो जाते हैं और अपनी एक संस्था बना लेते हैं जिसको सहकारी संस्था कहते हैं। अब ये सहकारी संस्था क्या है, आइए इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ें। बुनकर सहकारी संस्थाएं। हमने देखा कि दादन व्यवस्था में व्यापारी बुनकरों को बहुत कम पैसा देते हैं। व्यापारियों के ऊपर निर्भरता को कम करने और बुनकरों की आमदनी बढ़ाने के लिए सहकारी व्यवस्था एक साधन है। एक सहकारी संस्था में वे लोग जिनके हित समान हैं, इकट्ठे होकर परस्पर लाभ के लिए काम करते हैं। बुनकरों की सहकारी संस्था में बुनकर एक समूह बनाकर कुछ गतिविधियां सामूहिक रूप से करते हैं। वे सूत व्यापारी से सूत प्राप्त करते हैं और उसे बुनकरों में बांट देते हैं। सहकारी संस्था विक्रय का कार्य भी करती है। इस तरह व्यापारी की भूमिका समाप्त हो जाती है और बुनकरों को कपड़ों का उचित मूल्य प्राप्त होता है। कभी-कभी सरकार उचित मूल्य पर सहकारी संस्थाओं से कपड़ा खरीदकर उनकी मदद करती है, जैसा कि तमिलनाडु में सरकार स्कूल में निःशुल्क गणवेश योजना चलाती है। सरकार इसके लिए पावर लूम बुनकरों की सहकारी संस्था से कपड़ा लेती है। इसी तरह सरकार हस्तकरघा बुनकर सहकारी समिति से भी कपड़ा खरीदकर को-ऑप्टेक्स नामक दुकानों के माध्यम से बेचती है। आपने अपने शहर में शायद कहीं ऐसी दुकानें देखी होंगी। अब ये जो कपड़ा व्यापारी है, जिन्होंने कपड़ा ले लिया है बुनकरों से, अब वो उस कपड़े का क्या करेंगे? वो उस कपड़े को किसी फैक्ट्री में ले जाएंगे जहां पर सामान, चाहे वो कमीज है, चाहे वो पैंट है या कोई अन्य कपड़ा है, तैयार किया जाता है। हम यहाँ पर एक ऐसी फैक्ट्री की बात करेंगे जो कमीजें बनाती है और कमीजें बना करके वो सारी की सारी कमीजें दूसरे देशों को निर्यात कर देती हैं। निर्यात होता है जब अपने देश से वस्तुओं को दूसरे देश में भेजा जाता है, वो निर्यात कहलाता है। और ये जो निर्यात है वो ज़्यादातर अमेरिका और यूरोप के देशों में किया जाता है। इरोड का व्यापारी बुनकरों द्वारा निर्मित कपड़ा दिल्ली के पास बने बनाए वस्त्र निर्यात करने वाले एक कारखाने को भेजता है। वस्त्र निर्यात करने वाली फैक्ट्री इसका उपयोग कमीजें बनाने के लिए करती है। ये कमीजें विदेशी खरीदारों को निर्यात की जाती हैं। कमीजों के विदेशी ग्राहकों में अमेरिका और यूरोप के ऐसे व्यवसायी भी हैं जो स्टोर्स की श्रृंखला चलाते हैं। ये बड़े-बड़े स्टोर्स के स्वामी केवल अपनी शर्तों पर ही व्यापार करते हैं। वे माल देने वालों से न्यूनतम मूल्य पर माल खरीदने की मांग करते हैं। साथ ही वे सामान की उच्चतर स्तर की गुणवत्ता और समय पर सामान देने की शर्त भी रखते हैं। सामान जरा सा भी दोषयुक्त होने पर या माल देने में जरा भी विलंब होने पर बड़ी सख्ती से निपटा जाता है। इसलिए निर्यातक इन शक्तिशाली ग्राहकों द्वारा निश्चित की गई शर्तों को भरसक पूरा करने की कोशिश करते हैं। अब ये जो वस्त्र निर्यातक कारखाने हैं, यानी वस्त्रों को बना करके दूसरे देशों में भेजते हैं, अब वो अपने ग्राहकों की संतुष्टि के लिए क्या करते हैं, वो जो कर्मचारी उनके यहाँ काम कर रहे हैं उनको न्यूनतम मजदूरी देते हैं और इससे वो क्या होता है, एक अपने लाभ में वो वृद्धि करते हैं, साथ में जो दूसरे देशों में जिनको कपड़ा भेजा जा रहा है उनको भी लाभ ज़्यादा मिल जाता है, जबकि जो यहाँ पर काम कर रहे हैं उनको जो मजदूरी है वो कम मिलती है। यहाँ पर इम्पेक्स गारमेंट फैक्ट्री में सत्तर कामगार हैं, उनमें से अधिकांश महिलाएँ हैं। इनमें से अधिकतर कामगारों को अस्थायी रूप से काम पर लगाया गया है। इसका आशय यह है कि जब भी फैक्ट्री मालिक को लगे कि कामगार की आवश्यकता नहीं है, वह उसे जाने को कह सकता है। कामगारों की मजदूरी उनके कौशल के अनुसार तय की जाती है। काम करने वालों में अधिकतम वेतन दर्जी को मिलता है, जो लगभग तीन हजार रुपये प्रति माह होता है। स्त्रियों को सहायक के रूप में धागे काटने, बटन टांकने, इस्त्री करने और पैकिंग करने के लिए काम पर रखा जाता है और इन कामों के लिए न्यूनतम मजदूरी दी जाती है। अब वह कमीज या वह कमीजें जो संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का एक देश है, हम उसकी बात करने जा रहे हैं, क्योंकि हमने पहले पढ़ा था कि जो वस्त्र निर्यातक कारखाने होते हैं वो अपने वस्त्रों को, जैसे कमीज को, वो यूरोप या अमेरिका के देश में भेजते हैं। हम बात करेंगे कि वो जो कमीज अमेरिका में गई है वहाँ पर उसकी कीमत क्या तय होगी। अब क्या होता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक चित्र दिया गया है और ये जो चित्र है, आप यहाँ पर एक कमीज देख रहे हैं और उस कमीज पे कुछ जो मूल्य हैं वो लिखे हुए हैं, अर्थात अलग-अलग समय में कमीज का क्या मूल्य था और अंतिम रूप से वो कमीज कितने की बिकेगी, आइए उसको देखें। जब संयुक्त राज्य अमेरिका में यह कमीज आई तो उन्हें दो सौ रुपये की पड़ी। अब जब दो सौ रुपये की पड़ी तो उन्होंने उस कमीजों, उस कमीज को, या क्योंकि हम एक कमीज की बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पर एक कमीज की ही बात करेंगे, तो उस कमीज का भंडारण किया और उसको भंडारण करने के लिए उनको सौ रुपये खर्च करने पड़े। तो इस प्रकार ये तीन सौ रुपये हो गए। और बाद में क्योंकि वस्तु को या कमीज को उन्होंने आगे बेचना है और इसके लिए विज्ञापन की ज़रूरत पड़ती है और इसलिए तीन सौ रुपये विज्ञापन पर खर्च किए गए। तो इस प्रकार अगर देखा जाए तो उनको छः सौ रुपये में वो कमीज पड़ी। लेकिन जब इसको अंतिम रूप से बेचा गया तो ये बारह सौ रुपये में बेची गई। और इस प्रकार संयुक्त राज्य अमेरिका में जो उस कमीज को बेच रहा है उसको छः सौ रुपये का लाभ हो रहा है, क्योंकि उसका जो खर्चा था कुल मिलाकर के छः सौ रुपये था और उसने जब कमीज बेची तो वो बारह सौ रुपये में बिकी और इस प्रकार उसको बारह सौ में से जब हम छः सौ निकालते हैं तो उसको छः सौ रुपये लाभ हुआ।
उसको।
तो बच्चों, अभी हमने बात की कि संयुक्त राज्य अमेरिका में वो जो जिसने कमीज बेची उसको प्रति कमीज छः सौ रुपये का लाभ हुआ, मुनाफा हुआ। आइए हम उसके बारे में भी जानें जिस व्यक्ति ने या जिस वस्त्र निर्यातक कारखाने ने ये जो कमीज थी संयुक्त राज्य अमेरिका में पहुंचाई, उसको कितना फायदा हुआ। अब क्या हुआ, उसने जो वस्तु थी यानी कमीज थी, हम एक कमीज की बात कर रहे हैं, उसने कच्चे माल सहित उसको सत्तर रुपये में खरीदा। पंद्रह रुपये थे जो वो कार्यालय जो खर्च था उसको चलाने में लगे। तो इस प्रकार सत्तर प्लस पंद्रह सौ रुपये की उसको कमीज पड़ी।
और उसने जो कमीज थी कितने की बेची थी? उसने दो सौ रुपये की बेची थी अमेरिका में। तो इस प्रकार उसको भी प्रति कमीज सौ रुपये लाभ हुआ, क्योंकि सौ रुपये उसका खर्चा आया और उसने बेची थी दो सौ रुपये की, और इस प्रकार उसका जो लाभ था वो सौ रुपये हुआ। तो बच्चों, इस प्रकार हमने देखा कि जो स्वप्ना है रुई उत्पादक से लेकर के संयुक्त राज्य अमेरिका में जिसने कमीज बेची, इन दोनों के बीच में स्वप्ना से लेकर के और कमीज बेचने वाले व्यक्ति से लेकर अलग-अलग व्यक्तियों को अलग-अलग फायदा हुआ। एक प्रकार से हम कहें कि जो बाजार में समानता है वो हमें देखने को नहीं मिलती, क्योंकि जिसने कपास को पैदा किया उसका जो लाभ था वो ना के बराबर था, और जिसने अंतिम रूप से कपास से कमीज बनाई और उसको बेचा उसको ज़्यादा फायदा हुआ, या कहें तो सबसे ज़्यादा फायदा हुआ, क्योंकि हमने देखा था जब संयुक्त राज्य अमेरिका में कमीज बेची गई तो बेचने वाले को छह सौ रुपये का लाभ हुआ था। विदेशी व्यवसायी ने बाजार में अधिक मुनाफा कमाया, उसकी तुलना में वस्त्र निर्यातक का लाभ मध्यम श्रेणी का रहा। दूसरी ओर वस्त्र निर्यातक फैक्ट्री के कामगार मुश्किल से केवल अपनी रोज़मर्रा की ज़रूरतों की पूर्ति लायक ही कमा सके। इसी प्रकार हमने देखा कि कपास उगाने वाली छोटी किसान और इरोड के बुनकरों ने कड़ी मेहनत की, लेकिन बाजार में उन्हें उनके उत्पाद का उचित मूल्य नहीं मिला। व्यवसायी या व्यापारियों की स्थिति बीच की है। बुनकरों की तुलना में उनकी कमाई अधिक हुई है, लेकिन निर्यातक की कमाई से बहुत कम है। इस तरह बाजार में सब बराबर नहीं कमाते हैं। प्रजातंत्र के अंतर्गत सबको बाजार में उचित मजदूरी मिलनी चाहिए, फिर चाहे वह कांता हो या स्वप्ना। यदि परिवार पर्याप्त नहीं कमाएँगे तो वे अपने आप को दूसरों के बराबर समझेंगे कैसे? एक और बाजार लोगों को काम करने, उन चीज़ों को बनाने और बेचने के अवसर देता है जो वे उगाते हैं या बनाते हैं। किसान यहाँ रुई बेच सकता है तो बुनकर अपना बनाया हुआ कपड़ा। दूसरी ओर बाजार से धनवान और शक्तिशाली लोग ही प्रायः सर्वाधिक कमाई करते हैं। ये वो लोग हैं जिनके पास पैसा है, अपने कारखाने हैं, बड़ी-बड़ी दुकानें हैं और बहुत ज़मीनें हैं। गरीबों को अनेक चीज़ों के लिए धनी और शक्तिशाली लोगों के ऊपर निर्भर रहना पड़ता है। गरीबों को उनके ऊपर ऋण के लिए, जैसा छोटी किसान स्वप्ना के मामले में हुआ, कच्चा माल प्राप्त करने और अपना सामान बेचने के लिए जैसा दादन व्यवस्था में बुनकरों के साथ होता है, और प्रायः नौकरी प्राप्त करने के लिए जैसा वस्त्र के कारखाने में कामगारों के साथ हुआ।
निर्भर रहना पड़ता है। इस निर्भरता के कारण बाजार में गरीबों का शोषण होता है। इन समस्याओं के समाधान के लिए भी रास्ते हैं, जैसे उत्पादक मिलकर सहकारी संस्थाएं बनाएं और कानूनों का दृढ़ता से पालन हो। तो बच्चों, किस प्रकार हमने एक कमीज के माध्यम से जानने का प्रयास किया कि कैसे उसका उत्पादन होता है और किस प्रकार वो अंतिम उपभोक्ता तक पहुंचती है, और किस प्रकार हमने देखा कि इस पूरी प्रक्रिया में किस व्यक्ति को फ़ायदा ज़्यादा हुआ, किस व्यक्ति को कम फ़ायदा हुआ, और अंतिम रूप में अगर हम देखें तो कुल मिलाकर के जो ये बाज़ार है वो एक प्रकार से असमानता की तरफ इशारा करता है, क्योंकि अलग-अलग व्यक्ति को अलग-अलग फ़ायदा हुआ। कई लोगों को तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है और कई लोगों को केवल रोज़मर्रा की ज़िंदगी गुजारने के लिए ही पैसे प्राप्त होते हैं। तो बच्चों, इसी के साथ हमारा ये जो अध्याय था बाज़ार में एक कमीज समाप्त होता है। अभी आपने इस अध्याय को कितना समझा, कितना जाना, आइए प्रश्न उत्तर के माध्यम से इसको समझें। पहले हम बहुविकल्पी प्रश्न करेंगे। प्रश्न एक, कुरनूल किस राज्य में स्थित है? विकल्प हैं तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक। बिल्कुल सही, कुरनूल आंध्र प्रदेश में स्थित है। प्रश्न दो, स्वप्ना ने व्यापारी को रुई कितने रुपए प्रति क्विंटल में बेची? और इसके विकल्प हैं दो हज़ार रुपये, पंद्रह सौ रुपये, बारह सौ रुपये, अठारह सौ रुपये। बिल्कुल सही, स्वप्ना ने पंद्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से व्यापारी को रुई बेची। प्रश्न तीन, तमिलनाडु में सप्ताह में दो बार लगने वाला ईरोड का बाजार, जो संसार के विशालतम बाजारों में से एक है, में क्या बेचा जाता है? और विकल्प हैं रुई, कमीज, धागा, कपड़ा। बिल्कुल सही, यहाँ पर कपड़ा बेचा जाता है। प्रश्न, वह व्यवस्था जिसमें बुनकर व्यापारी से सूत लेते हैं और तैयार कपड़ा देते हैं, क्या कहलाती है? और विकल्प हैं बुनकर व्यवस्था, व्यापारी व्यवस्था, दादन व्यवस्था, करगा व्यवस्था। बिल्कुल सही, ये दादन व्यवस्था है। प्रश्न, वह व्यक्ति जो दूसरे देशों में कमीज को बेचेगा क्या कहलाएगा? विकल्प हैं उत्पादक, आयातक, उपभोक्ता, निर्यातक। बिल्कुल सही, जो दूसरे देशों में कमीज को बेचेगा वो निर्यातक कहलाएगा। प्रश्न, बुनकरों की वे संस्थाएँ जो एक समूह बनाकर कुछ गतिविधियाँ सामूहिक रूप से करती हैं, क्या कहलाती हैं? विकल्प हैं बुनकर सरकारी संस्थाएँ, बुनकर सहकारी संस्थाएँ, बुनकर निजी संस्थाएँ, बुनकर मिलीजुली संस्थाएँ। बिल्कुल सही, ये बुनकर सहकारी संस्थाएँ होती हैं।
अब हम लघु उत्तरात्मक प्रश्न करेंगे। प्रश्न एक, दादन व्यवस्था में बुनकरों को कौन कौन से लाभ प्राप्त होते हैं? उत्तर, बुनकरों को सूत खरीदने के लिए अपना पैसा नहीं लगाना पड़ता है, साथ ही तैयार कपड़े को बेचने की व्यवस्था भी हो जाती है। बुनकरों को प्रारंभ में ही पता चल जाता है कि उन्हें कौन सा कपड़ा बनाना है और कितना बनाना है। प्रश्न दो, स्वप्ना ने अपनी रुई कुरनूल के बाजार में न बेचकर व्यापारी को क्यों बेच दी? उत्तर, फसल की बोनी शुरू करने के समय स्वप्ना ने व्यापारी से खेती करने के लिए बीज, कीटनाशक, खाद आदि खरीदने के लिए बहुत ऊंची ब्याज दर पर दो हज़ार पाँच सौ रुपये कर्ज पर लिए थे। उस समय व्यापारी ने स्वप्ना के सामने एक शर्त रखी थी कि वह अपनी रुई उसी को ही बेचेगी, इसलिए स्वप्ना ने अपनी रुई व्यापारी को बेच दी। अब हम एक मिलान वाला प्रश्न करेंगे। यहाँ पर दो सूचियाँ दी गई हैं, सूची एक और सूची दो। सूची एक में दिया गया है उत्पादक, उपभोक्ता, आयातक, निर्यातक। सूची दो में दिया गया है जो वस्तु को दूसरे देशों में भेजता है, जो वस्तु को बनाता है, जो वस्तु का अंतिम रूप से प्रयोग करता है, जो वस्तु को दूसरे देशों से मंगवाता है। आइए अब हम सूची एक को सूची दो से मिलाएं। उत्पादक को हम जो वस्तु को बनाता है से मिलाएंगे, क्योंकि उत्पादक का काम वस्तु को बनाना है। उपभोक्ता को हम जो वस्तु का अंतिम रूप से प्रयोग करता है उससे मिलाएंगे, क्योंकि उपभोक्ता के पास जो वस्तु आती है उसका वो उपभोग कर लेता है। आयातक को हम जो वस्तु को दूसरे देशों से मंगवाता है उससे मिलाएंगे, क्योंकि आयातक दूसरे देशों से वस्तुओं को मंगवाता है। निर्यातक को हम जो वस्तु को दूसरे देशों में भेजता है उससे मिलाएंगे, क्योंकि निर्यातक का काम अपने देश से वस्तु को दूसरे देश में भेजना होता है। तो बच्चों, इसी के साथ हमारा ये अध्याय बाजार में एक कमीज समाप्त होता है। उम्मीद है आपको समझ आया होगा। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।